Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त शिबू। हम सभी सोसाइटी का हिस्सा है। सोसाइटी में हमें कुछ रूल्स रेगुलेशंस मान के चलने होते हैं और साथ ही साथ हमें सोसाइटी के अकॉर्डिंग ही हमारे बिहेवियर को रखना होता है। हम किस तरीके से बिहेव करेंगे, हमारा एक्शन किस तरीके का होगा, इसको सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है हमारा सोसाइटी। और एक ही साथ हमारा खुद का कुछ चॉइसेस होते हैं, खुद का कुछ वैल्यू सिस्टम्स होते हैं जिसके द्वारा हमारे एक्शंस गाइडेड होते हैं, हमारा बिहेवियर गाइडेड होता है। इसी चीज़ के बारे में आज के क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। हम आज के क्लास में Norms and values को जानने वाले हैं। यहाँ पर बहुत सारे चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। पहले देखेंगे कि Norms क्या है, इसके अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स और टाइप्स के बारे में। टाइप्स में हम देखने वाले हैं Folkways, Mores, Taboos and Laws. इन ये जो सारे Norms है इसको हमें थोड़ी अच्छी तरीके से जानना होता है क्योंकि एग्जाम में इसके रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इनके साथ साथ हम नॉर्मन और किंग्सले डेविस का जो Norms का टाइप है, उन्होंने किस तरीके से Norms को क्लासिफाई किया है उसके बारे में जानेंगे। फिर देखेंगे Sanctions क्या है, Values क्या होते हैं, Values के कैरेक्टरिस्टिक्स, उनके अलग अलग टाइप्स, और आखिर में देखेंगे Norms and Values के बीच में डिफरेंस। ये जो Norms and Values के बीच में डिफरेंस हमें थोड़ा अच्छी तरीके से समझना होता है क्योंकि इसके द्वारा ही हम हमारे जो टोटल क्लास है वहाँ पर कौन सी कौन सी चीज़ें हमने पढ़ी है उसको समराइज कर पाएंगे। और एक ही साथ यहाँ पर हमें चीज़ों को सेपरेट रखने में कौन सा चीज़ Norms है और कौन सा चीज़ Values है, ये डिफरेंस हमें मदद करेगा। तो ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए क्लास को आखिर तक देखना क्योंकि मैं सिस्टमेटिकली स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को चीज़ें समझाता जाऊंगा। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको सोशियोलॉजी रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट्स हैं, आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से Playlist चूज करके स्टडी कर सकते हो। तो चलिए आज का ये जो क्लास है ये हम शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं कि ये Norms बेसिकली क्या है। Norms बेसिकली कुछ रूल्स है जो हमें सोसाइटी हमारे ऊपर इम्पोज करती है। कुछ प्रेस्क्राइब्ड रूल्स है, कुछ गाइडलाइंस है जिसके द्वारा व्यक्ति गाइडेड होता है कि हमें सोसाइटी में किस तरीके का बिहेव करना चाहिए, किस तरीके का एक्शन होगा हमारा, ये सारे चीज़ें नॉर्म के द्वारा ही गाइडेड होता है।
अगर हम सिंपली कहें, ये जो Norms है ये हमारे लिए एक गाइडलाइन की तरह होता है और साथ-साथ ये एक स्पेसिफिक गाइड की तरह काम करता है। स्पेसिफिक यानी कि हमें सोसाइटी में किस तरीके का से चलना है ये हमें स्पेसिफाई किया कर दिया जाता है कि हमें इसी तरीके से एक्ट करना चाहिए। जैसे हम इंडियन सोसाइटी में अगर किसी को मिलते हैं तो नमस्ते कहते हैं, लेकिन अगर आप जापानीज सोसाइटी में जाओगे तो वहाँ पर देखोगे कि लोग एक दूसरे को झुक के नमस्ते करते हैं। इसी तरीके से आप अगर मुस्लिम सोसाइटी में जाओ वहाँ पर आदाब कहते हैं। इसी तरीके से अलग-अलग सोसाइटी में अलग-अलग तरीके का गाइडलाइंस होते हैं और वो भी स्पेसिफिक कर दिया जाता है कि आपको किस तरीके से एक्ट करना चाहिए, आपका अप्रोप्रिएट बिहेवियर, सोसाइटी आपके कौन से एक्ट को एक्सेप्ट करेगा, ये सारी चीज़ें सिचुएशन के ऊपर डिपेंडेंट है और उस सोसाइटी के नॉर्म के ऊपर डिपेंडेंट है। इस वजह से Norms हमारे लिए एक गाइडलाइन की तरह काम करता है। Norms को हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं, फॉर्मल Norms और इनफॉर्मल Norms. फॉर्मल Norms वो सारे Norms हैं जिनको लिखा हुआ होता है, कहीं ना कहीं पर वो लिखे हुए होते हैं। साथ साथ अगर हम इन्हें तोड़ते हैं तो हमें पनिशमेंट भी मिल सकती है। जैसे हमें हमारे देश में कुछ रिटर्न रूल्स है जिनको हम Norms कह सकते हैं, और एक ही साथ रिलीजियस टेक्स्ट में कास्ट बेस्ड जो टेक्स्ट है उनमें भी बहुत सारे रूल्स लिखे हुए होते हैं, वो जो होते हैं वो होंगे फॉर्मल Norms, Norms. और दूसरी तरफ है इनफॉर्मल Norms, यानी कि जो लिखे हुए नहीं है लेकिन जो लोगों के द्वारा एक्सेप्टेड है। जैसे कोई भी व्यक्ति बिना कपड़ों पे पब्लिक में नहीं घूम सकता, ये हमारे लिए जनरली एक्सेप्टेड है, यानी कि इसी रूल को हमें फॉलो करना, करके चलना पड़ता है। अब देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Norms. Norms के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और इन कैरेक्टरिस्टिक्स के द्वारा ही हम Norms को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। जैसे सोशल Norms आर यूनिवर्सल, यानी कि हमें हर सोसाइटी में Norms मिलते हैं। ये सोसाइटी टू सोसाइटी वेरी करते हैं Norms, लेकिन हर सोसाइटी में ही Norms होते हैं और ये सोशल Norms हमारी सोशल ऑर्डर को बजाय रखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इन Norms के साथ कुछ वैल्यू जजमेंट्स जुड़े हुए होते हैं, यानी कि हमारा बिहेवियर किस तरीके का होगा, हमारा एक्सपीरियंस किस तरीके का होगा, हमारा लिए कौन सा चीज़ सही है गलत है, ये सारे चीज़ें Norms के द्वारा ही जज किया जाता है। Norms आर रिलेटिव, यानी कि यहाँ पर सोसाइटी टू सोसाइटी ये जो Norms है ये वेरी करती है, हर जगह पर ये अलग-अलग हो सकती है Norms.
हम बहुत सारे Norms देखते हैं सोसाइटी में, लेकिन हर Norms इतना इक्वली इंपॉर्टेंट नहीं होता है। कुछ Norms ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और कुछ Norms कम इंपॉर्टेंट होते हैं। अब ये जो कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये हम जान सकते हैं Sanctions के द्वारा, यानी कि रिवॉर्ड और पनिशमेंट के द्वारा इस चीज़ को समझ सकते हैं। अगर कोई भी ऐसा Norms हो नॉर्म हो जिसको वायोलेट करने से आपको पनिशमेंट मिलेगी, यानी कि वो सोसाइटी के लिए, उस सोसाइटी के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर है norms are internalized by the individuals, यानी कि Norms सोशलाइजेशन के प्रोसेस के द्वारा व्यक्ति को सिखाया जाता है। हर इंसान सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा समझता है कि हमारे सोसाइटी में कौन सा Norms है, कौन सा चीज़ सही है, कौन सा चीज़ गलत है। अब देखते हैं types of social norms. Norms में बहुत सारे अलग अलग टाइप्स है। अलग अलग थिंकर्स ने Norms को बहुत ही डिफरेंट तरीके से कैटेगराइज करने की कोशिश की है, लेकिन इनमें से जो जनरली एक्सेप्टेड है ये चार तरीके का सोशल Norms जो हमें हर जगह पर मिलती है और हर जगह पर इन चार Norms के बारे में ही बात की जाती है। ये है Folkways, Mores, Taboos और Laws. Folkways हमारे लिए एकदम नॉर्मल लाइफ में जो भी डे टू डे लाइफ में जो भी चीज़ें करते हैं, जो Norms हम फॉलो करते हैं, उसको कहा जाता है Folkways. ये हमारे लिए कैजुअल इंटरेक्शन है। जैसे किसी भी व्यक्ति के सामने जब हम पहली बार मिलते हैं तो उसको हम हेलो बोलते हैं या फिर हैंडशेक करते हैं, या फिर अगर कोई हमें हेल्प कर देता तब हम उनको thanks बोलते हैं। इसको कहा जाता है Folkways. इनके वायोलेशन अगर कर दिया जाए तो हमें इतना ज़्यादा पनिशमेंट नहीं मिलता है और इनको इतना ज़्यादा ऑफेंसिव नहीं माना जाता है। फिर दूसरा है मोरे। मोरे Folkways से थोड़ा और एक स्टेप आगे है। इन इनके अगर इनको अगर हम तोड़ेंगे तो हमें पनिशमेंट भी मिल सकती है। यहाँ पर Mores के द्वारा ही हम समझ सकते हैं कि सोसाइटी में कौन सा चीज़ सही है और कौन सा चीज़ गलत है, हम कौन सा चीज़ कर सकते हैं, कौन सा चीज़ नहीं कर सकते हैं, ये सारे Mores का पार्ट है। फिर आता है और भी ज़्यादा एक्सट्रीम Norms जो है हमारे लिए टेबू, यानी कि ये बेसिकली नेगेटिव Norms है। हमें कौन सा चीज़ नहीं करना चाहिए ये टेबू हमें समझाता है। जैसे हमें हमारी इंडियन सोसाइटी में हम देखते हैं कि आप अपने जो सिबलिंग्स है उनके साथ फिजिकल रिलेशनशिप नहीं कर सकते हो। अगर ये वायोलेट किया गया है तो आपको एक्सट्रीम तरीके का पनिशमेंट मिल सकती है। फिर हम देखते हैं कास्ट सिस्टम में अगर आप एक कास्ट हो के दूसरे कास्ट से शादी कर रहे हो तो भी आप लोगों को एक्सट्रीम टाइप ऑफ पनिशमेंट मिल सकती है, यानी कि ये हमारे सोसाइटी के लिए एक टेबू है। यहाँ पर जो तीन Norms है, Folkways थोड़ा सिंपल Norms है, फिर Mores और टफ हो जाते हैं, रिजिड हो जाते हैं, और जो टेबू है वो एक्सट्रीम टाइप ऑफ Norms है।
फिर हम जो चौथा तरीके का Norms की बात करते हैं वो है लॉ, यानी कि कानून। ये बेसिकली फॉर्मल Norms है जो लिखे हुए होते हैं, इनको हमें फॉलो करना पड़ता है। और साथ ही साथ जो भी स्टेट या फिर नेशन होता है उनके कुछ रिटन लॉज होते हैं जिसके द्वारा हमारे सोसाइटी गाइडेड होती है। अब ये जो चार Norms है इसके रिगार्डिंग कुछ मैंने नोट्स यहाँ पर प्रिपेयर की है, इनसे आप लोग चीज़ें और भी बेहतर तरीके से समझ सकते हो। जो Folkways है वो बेसिकली इनफॉर्मल Norms है जो हमारी एक्शन को गाइड करती है। फिर आता है हमारा Mores, जो हमारे सोसाइटी के लिए इंपॉर्टेंट है, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये Mores को बेसिकली मॉरल Norms भी कहा जाता है, यानी कि हमारा सोसाइटी में जो मोरालिटी है इसका एक बड़ा हिस्सा होता है ये Mores. ये हमारे सोसाइटी में हमारा क्या टेस्ट रहेगा, कौन सा चीज़ मॉरल है, इमोरल है, कौन सा चीज़ सही है, गलत है, ये सारे चीज़ें हमें डिसाइड करके देखा। खासकर जो रिलीजियस रूल्स है ये बेसिकली Mores का पार्ट होती है, यानी कि सोसाइटी में हमें इसको निभाना ही पड़ता है। जैसे हम एक सिंपल एग्जांपल ले सकते हैं कि आप जूता लेकर मंदिर में नहीं जा सकते हो, ये हमारे रिलीजियस रूल्स है। इसको अगर आप तोड़ दो तो आप लोगों को उसी मंदिर के हिसाब से या फिर वहाँ के जो लोग हैं वो आपको पनिश भी कर सकते हैं। इस तरीके का चीज़ हम ऑफनली इंडिया में देख सकते हैं। फिर है टैबू। टैबू जो बेसिकली नेगेटिव रूल्स है, अगर हम इसको तोड़ दे तो हमें बहुत ज़्यादा पनिशमेंट मिलती है। और लॉज जो है वो है रिटर्न रूल्स, जिनको हम कहते हैं फॉर्मल Norms. अब देखते हैं नॉर्मन ने Norms को कितने कैटेगरी में डिवाइड किया है। नॉर्मन ने Norms को चार हिस्सों में बांटा है, prescribed norms, proscribed norms, preferred norms और परमिटेड Norms. प्रेस्क्राइब्ड Norms वो सारे Norms है जो जनरली हमारे जो सोसाइटी है वो हमें हमसे एक्सेप्ट करता है कि हम सोसाइटी में किस तरीके का बिहेव करेंगे, उसको कहा जाता है प्रेस्क्राइब्ड Norms, यानी कि हमें बता दिया जाता है ये एक्सेप्टेड एक्सपेक्टेड बिहेवियर है। और दूसरा होता है प्रोस्क्रिप प्रोस्क्राइब्ड Norms, यानी कि हमें कौन सा चीज नहीं करना है, यानी कि जो नेगेटिव Sanctions है इनके बारे में ये बात करती है। प्रेस्क्राइब्ड होता है हमारे लिए कौन सा चीज हम करेंगे और जो प्रोस्क्राइब्ड है वो हम कौन सा चीज नहीं करेंगे। फिर आता है हमारे लिए प्रेफर्ड Norms, यानी कि हमारे लिए कौन सा चीज सही है, कौन सा Norms, कौन सा तरीका डिजायरेबल है, इसको कहा जाता है प्रेफर्ड Norms. फिर फिर आता है परमिटेड Norms, यानी कि ये इतना ज्यादा स्ट्रिक्टली एनफोर्स नहीं किया जाता है, लेकिन आपसे बोला जाता है कि आप इस चीज को फॉलो करो।
किंग्सले डेविस ने सात तरीके का Norms की बात की थी। यहाँ पर जो सात Norms है इनको इतना ज़्यादा इन डेप्थ जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इनका नाम आप लोगों को याद रखना होगा क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। उन्होंने सात तरीके का सोशल Norms की बात की थी, Folkways, mores, laws, institutions, custom, morality and religion, conventions and etiquettes और फैशन एंड फेड। ये सात Norms का नाम आप लोग थोड़ा याद रख लीजिएगा। अब आते हैं सैंक्शन। सैंक्शन बेसिकली हमारा नॉर्म का ही पार्ट है। हमारे सोसाइटी में Norms सही चल रहे हैं या फिर गलत चल रहे हैं, कौन सा Norms को एक्सेप्ट किया जाता है, कौन से को रिजेक्ट किया जाता है, ये हम Sanctions के द्वारा ही समझ सकते हैं। Sanctions बेसिकली रिवार्ड्स और पनिशमेंट है, किसी भी एक पर्सन को दिया जाता है उसके सोशल कॉन्डक्ट के हिसाब से। ये जो Sanctions है ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। यहाँ पर जब पॉजिटिव सैंक्शन की बात करते हैं तो आपको कोई रिवार्ड दिया जा सकता है या फिर सोसाइटी के लोगों के द्वारा आपको प्रेज किया जाता है। जैसे अगर आप किसी भी एक इंसान को हेल्प करोगे तो सोसाइटी के बाकी मेंबर आपको शाबाशी देंगे या फिर आपके लिए अच्छा बोलेंगे, तो ये हो जाएगा आपका प्रेज, यानी कि ये एक पॉजिटिव सैंक्शन है। और दूसरी तरफ नेगेटिव सैंक्शन यानी कि आपको कुछ फाइन कर दिया जाएगा या फिर आपको कोई पनिशमेंट दिया जाएगा। जैसे अगर आप एक कास्ट में होकर दूसरी कास्ट में शादी करोगे तो आपको उस कास्ट से बाहर निकाल दिया जाता है, यानी कि आपको वायोलेशंस के वजह से कुछ पनिशमेंट मिलता है, इसको कहा जाता है नेगेटिव सैंक्शन। और ये जो Norms and Sanctions है इसके द्वारा ही एक कल्चर या फिर एक सोसाइटी का वैल्यूज और प्रायोरिटीज का पता चलता है, यानी कि कौन सी चीज़ को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जा रही है, उसका वैल्यू सिस्टम क्या है, ये हमें Norms and Sanctions के द्वारा ही पता चलती है। अब देखते हैं वैल्यूज के बारे में। वैल्यूज बेसिकली जनरल गाइडलाइंस है, यानी कि हम सोसाइटी में कौन सा चीज़ करेंगे इसके रिगार्डिंग एक जनरल गाइडलाइंस है। जब हमने Norms की बात की थी वहाँ पर कुछ स्पेसिफिक गाइडलाइंस होती थी, यानी कि हमें कौन सा चीज़ करना है या फिर नहीं करना है ये हमें बता दिया जाता था। लेकिन वैल्यूज़ उस तरीके का स्पेसिफिक गाइडलाइंस नहीं, ये जनरल गाइडलाइंस है, यानी कि हम कौन सा चीज़ कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग बातें हैं। ये वैल्यूज़ बेसिकली इंडिविजुअल के द्वारा मानी जाती है। एक इंडिविजुअल अपने कोर्स ऑफ टाइम में, यानी कि उसका सोशलाइजेशन किस तरीके से हुआ है उसके हिसाब से एक वैल्यू सिस्टम तैयार करता है।
वैल्यू बेसिकली जनरलाइज्ड स्टैंडर्ड्स है, यानी कि हम कौन सा चीज़ को सही मानेंगे, कौन सा चीज़ को गलत मानेंगे, कौन सा चीज़ अगली है, ब्यूटीफुल है, ये हमारे वैल्यू सिस्टम के ऊपर डिपेंडेंट है। जैसे अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया में जो भी गोरी लड़कियां हैं उनको सुंदर माना जाता है, लेकिन ये सेम चीज़ अफ्रीका के लिए नहीं हो सकती है। हर जगह पर अपना अपना अलग वैल्यू सिस्टम होता है, कौन सा चीज़ सही है गलत है ये उसके हिसाब से डिसाइड होता है और एक व्यक्ति अपने हिसाब से वैल्यू सिस्टम डेवलप करता है। यहाँ पर अलग अलग कल्चर के हम अलग वैल्यू सिस्टम देखते हैं, हर इंडिविजुअल के अलग अलग वैल्यू सिस्टम्स होते हैं। अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल के तौर पर ले सकते हैं कि जब भी नेशनल एंथम चल रहा है तो हमें अटेंशन पे करना होगा, हमें खड़ा होना होगा। यहाँ पर जब हम एल्डर्स को रेस्पेक्ट देंगे तो उनको हमें पाँव छूना होगा। इस तरीके का कुछ वैल्यू सिस्टम होता है, लेकिन हर जगह का वैल्यू सिस्टम सेम नहीं होता है और एक ही सोसाइटी का अलग अलग इंसानों का वैल्यू सिस्टम भी अलग हो सकते हैं। अब देखते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वैल्यूज। वैल्यूज का बहुत सारे अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स है, यहाँ पर मैंने कुछ दिए हैं, आप लोग इनको ज़रा देख लेना। मैं मैं एक दो जो इंपॉर्टेंट है उनको थोड़ा डिस्कस कर देता हूँ। वैल्यूज जो है वो बेसिकली हमारा फेथ और बिलीफ का हिस्सा है, यानी कि हम किस तरीके का बिलीफ पैटर्न रखते हैं, हम कौन सी चीज़ के ऊपर विश्वास रखते हैं, ये हमारे वैल्यू का पार्ट होता है। ये बेसिकली एक कॉग्निटिव एलिमेंट होता है। यहाँ पर हम नॉर्म के द्वारा हमारा जो वैल्यू सिस्टम है ये गाइडेड होता है कि हमारा सोसाइटी कौन सा चीज़ एक्सेप्ट कर रही है, कौन सा चीज़ मान रही है, इसके द्वारा वैल्यूज गाइडेड होते हैं। और ये बेसिकली जनरल आइडियाज़ होते हैं। हर व्यक्ति के हिसाब से अलग अलग व्यक्ति का अलग अलग तरीके का वैल्यू हो सकती है। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ वैल्यूज। बहुत सारे वैल्यूज के बारे में अलग अलग थिंकर्स ने बात की थी, लेकिन इन जनरल हम तीन तरीके का वैल्यूज देखते हैं: मॉरल वैल्यूज, रैशनल वैल्यूज और एस्थेटिक वैल्यूज। मॉरल वैल्यूज वो सारे वैल्यूज है जो हमारे मॉरालिटी से जुड़े हुए हैं, जो सोसाइटी सही मानती है। जैसे जो बड़े बुजुर्ग है, पेरेंट्स है, उनको रेस्पेक्ट देना, झूठ मत बोलना, ये हमारे लिए मॉरल वैल्यूज है। फिर आते हैं rational values. Rational values scientific और लॉजिकल नेचर के होते हैं, यानी कि जब हम साइंटिफिक नॉलेज यूज करके, लॉजिक यूज करके किसी चीज़ को मानेंगे, कुछ वैल्यूज़ को इम्पोज करेंगे तो उसको कहा जाएगा रैशनल वैल्यूज़। जैसे आप अपने एग्जाम के लिए हार्ड वर्क कर रहे हो, ये आपके लिए रैशनल वैल्यूज़ है। अगर आप सिर्फ पूजा पाठ करोगे तो ये आपके लिए अचीवेबल नहीं होगा, ये आप जानते हो। यानी कि ये आप लोग साइंटिफिकली और लॉजिकली जब आप लोग आपके थॉट प्रोसेस के द्वारा समझते हो, जिस वैल्यूज़ को अपनाते हो, तो उसको कहा जाता है रैशनल वैल्यूज़। फिर आता है aesthetic value. Aesthetic value basically हमारा लिटरेचर, आर्ट, कल्चर, म्यूजिक, इन सारे चीज़ों का पार्ट है। यहाँ पर जैसे हम इंडियन सोसाइटी में देखते हैं कि जो भी गोरी लड़कियां होती है उनको ब्यूटीफुल माना जाता है, ये हमारे यहाँ पर एक वैल्यू सिस्टम है। इसी तरीके से हर व्यक्ति का अलग-अलग वैल्यू सिस्टम होता है, उनका मॉरल वैल्यूज, रैशनल वैल्यूज और एस्थेटिक वैल्यूज अलग हो सकती है। यहाँ पर ये जो तीन वैल्यूज है इसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, डोमिनेंट वैल्यू और वेरिएंट वैल्यू। डोमिनेंट वैल्यू वो सारे स्ट्रॉन्ग वैल्यूज है, वो सारे स्ट्रॉन्ग माइंडसेट के वैल्यूज है जिनको हमें निभाना पड़ता है। और ये जो वैल्यूज है, डोमिनेंट वैल्यूज है, इनका वायोलेशन लगभग इम्पॉसिबल है। और दूसरी तरफ होता है वेरिएंट वैल्यूज, जिनको हम चेंज कर सकते हैं, जिनको हम करेंगे कि नहीं करेंगे इसके रिगार्डिंग हमें कुछ फ्रीडम दिया जाता है, यानी कि इस वैल्यूज को अपनाना हमारे ऊपर छोड़ दिया जाता है, इसको कहा जाता है वेरिएंट वैल्यूज। अब हम आते हैं हमारे आखिर के टॉपिक पे, जो है Norms and values के बीच में डिफरेंस। हमने अब तक Norms and values के बारे में बहुत सारे चीज़ें पढ़ी है, लेकिन अब यहाँ पर जो डिफरेंस है इसके ज़रिए हम सारे चीज़ों को समराइज करेंगे और साथ ही साथ इनको हमें अच्छी तरीके से किस तर, किस तरीके से याद रखेंगे, कौन सा वो क्या कीवर्ड है, यहाँ से समझ पाएंगे। अब ये जो Norms है ये basically accepted standards of behaviour है। किसी भी एक सोसाइटी के द्वारा कौन सा चीज़ एक्सेप्टेड है ये हम Norms के द्वारा जानते हैं। Norms वो standard, accepted standards of behaviour है। दूसरी तरफ जब हम वैल्यूज़ की बात करते हैं, वैल्यूज़ वो सारे प्रिंसिपल्स है जो एक व्यक्ति को गाइड करेगा, कौन सा चीज़ सही है और कौन सा चीज़ गलत है, इसके रिगार्डिंग जो गाइडेंस देगा वो होता है हमारा वैल्यू सिस्टम। Norms होते हैं स्पेसिफिक गाइडलाइंस, यानी कि हमें कौन सा चीज़ करना है या फिर नहीं करना है, इसके रिगार्डिंग कुछ स्पेसिफिक गाइडलाइंस दिया जाते हैं हमारे सोसाइटी के द्वारा। और वैल्यू जो है वो होता है जनरल गाइडलाइंस, ये एक इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंडेंट है कि वो उसका किस तरीके का वैल्यू सिस्टम होगा। ये जो Norms है ये वो बिहेवियर्स है जो सोसाइटी के द्वारा एक्सेप्टेड है, और वैल्यूज वो सारे बिहेवियर है जो एक इंडिविजुअल के द्वारा एक्सेप्टेड है, जो वो इंडिविजुअल जिस तरीके का चीज़ों को सही मानता है।
ये जो Norms है ये सोसाइटी टू सोसाइटी वेरी कर सकता है, यानी कि अलग अलग सोसाइटी में अलग अलग तरीके का Norms होते हैं और Values जो है वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करते हैं, यानी कि एक ही सोसाइटी के अलग अलग इंसानों में अलग अलग तरीके का वैल्यू हो सकते हैं। अगर हम एग्जाम्पल लें, जैसे हमें Norms का अगर एग्जाम्पल लें तो लोगों को ग्रीट करना, लोगों के साथ शेक हैंड करना, ये सारे चीज़ें बेसिकली हमारा Norms का पार्ट है। ये सोसाइटी टू सोसाइटी अलग हो सकते हैं। जैसे अगर हम इंडिया की बात करें तो हम लोगों के साथ नमस्ते करके मिलते हैं, कि नमस्ते कहते हैं। अगर हम वेस्टर्न सोसाइटी की बात करें तो वहाँ पर शेक हैंड करते हैं। जब हम जापानीज सोसाइटी की बात करते हैं तो वो लोग झुक के एक दूसरे को ग्रीट करते हैं। इस तरीके का अलग अलग सोसाइटी में अलग अलग तरीके का Norms हो सकते हैं। और जब हम वैल्यू सिस्टम की बात करते हैं, वैल्यू में हम ऑनेस्टी, रेस्पेक्ट, ह्यूमिलिटी, हार्मोनी, ये सारे चीज़ों की बात करते हैं। और ये व्यक्ति के हिसाब से, अलग अलग इंडिविजुअल के हिसाब से अलग अलग Values हो सकते हैं। सेम चीज़ दोनों दो अलग इंसान के लिए अलग हो सकती है। यहाँ पर मैंने कोशिश की है कि आप लोगों को Norms and Values के रिगार्डिंग जो भी चीज़ें हैं, कॉन्सेप्ट है, आप लोगों को क्लैरिफाई कर दे कर दूं। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत हो तो क्लास को फिर से रिपीट करके देखना और कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये क्लास कैसा लगा। अगर क्लास अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।